ना संघर्स ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में बरे बरे दुखान समझाते हैं जब आग लगी हो सीने में दोस्तों मैं ये बात इसलिए का रहा हूँ क्योंकि जीग्यासा और जुनून वो चीज है जिसने आदमी को चंद्रमा तक पहुचा दिया इसलिए आप दोर के अंडर सिखने की जीग्यासा और जुनून जरूर होनी चाहिए तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ वाड पंचायत प्रखंड अनुमंडल मंडल या जीला प्रमंडल राज ये देश इन सारे टर्मों के बारे में काफी अच्छे से मैं डीटेल में बताने वाला हूँ कि आखिरी एकर्म का मतलब क्या होता है क्योंकि चाहे आखबार हो या किताब हो या कहीं न कहीं सुनने को भी जरूर में मिलता है तो आए इन सारे टर्मों के बारे मैं एक एक करके इसकस करता हूँ दोस्तों सबसे पहले में बात आदेना चाहता हूँ कि वाड के बारे में तो वाड क्या होता है देखिए किसी भी राज के अंदर ग्राम पैंचायत होते हैं कहीं करी नगर निगम भी होते हैं तो ग्राम पांचाहित के अंदर सबसे छोटी परसासनिक जो इकाई होती है जो सबसे छोटी परसासनिक जो छेतर होता है उसको वाड कहते हैं और वाड का जो गठन किये जाता है लगभग एक पांचाहित में लगभग सकता है इतनी कि जन संख्याप और एक वाड का गठन किया जाता है और हमने को एक लाख चूदव हजार चौज़ का सथ größte यानि वाट की संख्या की अगर बात करें पुर्य विहार में ये लाख चौदव हजार 466 आरफ पंचाथ है वहां की संख्या अलग अलग हो सकती है आपको स्मझ में आ गयर की Barbara किया होता है अर Цemptai बात कर लेता हूं पंचRY तो दोस्तों मैं सबसे पहले बता देना चाहता हूँ पंचायत का गठन कैसे होता है तो देखिए पंचायत का गठन जो होता है वाड से वाड मिलाकर पंचायत बनाया गया है वाड से वाड मिलाकर क्या बनाया जाता है पंचायत मिलाया जाता है और एक पंचायत में लगभग 11, 12 या 5 या 6 मतलब जैसे भी मतलब ज़ितना जन संख्या होगा उसके अनुसार इसका गठन किया जाता है आपको याद रखना है कि एक पंचायत का गठन वाड से वाड मिला कर बनाय जाता है और पंचायत के जो मेन अधिकारी होते है उसको क्या कहा जाता है चाहता हूँ कि अभी ताजा रिपोर्ट के अनुसार बिहार में तोटल 8387 गराम पंचायत का गठन किया गया है अभी बिहार में तोटल गराम पंचायत की बात करें तो 8387 गराम पंचायत की संख्या है तो आज़े दोखतों अब मैं बात कर लेता हूँ मतलब घर fun lat 4 से करांब बनायागए आप उते हैं चाहे सहर में यह गाम में रहते हैं और कोई ना कोई तो नगर रीघंग मैं या गराम पैंचर ज़रूर होते हैं आप सबसे बरे जिवाधिकारी होते है उसको कहा जाता है बीडियो का फुलपराफ होता है यानी परखंड फिकाष पत अधिकारी यानी आपको याद हो गया कि परखंड के सबसे बरे अधिकारियों क्या करता है यानुमंडल को बनाए जाता है और अनुमंडल के सबसे बरे अधिकारी को SDO कहा जाता है अनुमंडल के सबसे बरे अधिकारी को कहा जाता है SDO यानि सब डिस्टिक आफिशन और पुरे बिहार में अनुमंडल की संख्या कितना है 101 है आपके राज की अनुमंडल की जो संख्या है अलग अलग हो सकती है आप लोग जरूर करने जेगा। अपको समझ में आगए अनुमंडल क्या होता है। बात कर लेता हूं मंडल या जीला के बारे में देखिए मंडल कही है या जीला के बात ऐख है। इसे पूछा ज इसका गठन कैसे किया गया है इसका गठन किया गया है अनुमंडल से अनुमंडल मिलाकर क्या बनाया जाता है तो अनुमंडल से अनुमंडल मिलाकर जीला बनाया जाता है यानि डिश्टिक बनाया जाता है बिहार में जीलू की संख्या कितना है और ती से जीला से रिलेटेट फैक्ट एक और आप याद रखेएगा परिशन आप से पूछेगा कि वह कौन सा जिला है बिहार का जो सबसे अंति में बनाए गया है तो बिहार का वो जिला है और वो जो जिला है बिहार का अंतिसवा जिला है और एक और आपको चीज याद रखना है फैक्ट कि जीले के सबस मुझे वर्यादिकारी को Di Inna का जाता है आपको सम Ż में आ गया कि जीला का गठम कैसे किया जाता है और मारों को डिमें stuck मॉलते में बारे में और मंधडर को क्या मैं बढता रोटे में टे किसी फ्रमांडल को मद्भाठा परमंडल के सबसे बड़े आधिकारी को कमिशनर कहा जाता है और इसको हिंदी में क्या चाहिता है को आयुक्त कहा जाता है और यह जो परमंड़ होता है हर एक तोडल परमंडलों की संख्या इतना है नौ है हर एक परमंडल में अलोग अलोग जीले होते हैं जैसे सारण परमंडल के मैं बात करूं तो सारण परमंडल में तीन गोजिला है छापरा, सिवा, ना, गोपाल, जाम लोग नाम सुने ही होंगे मैं बात तो लियाता हूं एस्टेट के बारे में, तो राज डैसे बनाए गया है जीले से जीले को मिलागा और राजे को बनाया गया है. और राजे को सबसे बड़े अधिय कारी को मुक inaccily कहते हैं. यानि CM कहते हैं चीफ मिनिक्टर कहते हैं आपको समझ में आ गया अब उसके बाद देश कैसे बना है तो देश कैसे बना है तो देश बना है राज से राज मिलागर देश को बनाया गया है राज से राज मिलागर क्या बनाया गया है देश को बनाया गया है और आपको मैं बतात परखांड अनुमंडल मंडल परमंडल राज देश की बारे में काफी अच्छे से समझा दिया हूँ और ऐसा करता हूँ कि आप सभी को अब हमेशा याद रहेगा आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरू बताईए मिलते हैं अगले वीडियो में दिजी जाजात नमस्कार